2022 में ढाई लाख के आसपास ले ऑफ हुए थे, 2023 में एक लाख पैंसठ हज़ार के आसपास ले ऑफ हुए और 2024 अभी स्टार्ट हुआ है, 5000 एम्प्लॉयज़ अभी ले ऑफ हुए हैं। कोई भी recession layoff जब आता है थोड़ा लंबा चलता है, समटाइम छः महीने, आठ महीने, एक साल भी, बट रिकवर होता है क्योंकि जो कंपनीज होती है वहाँ जो बिजनेस चलते हैं वो क्वार्टरली बेसिस पे असेस किए जाते हैं। ये क्वार्टर में कैसा रहा, नेक्स्ट क्वार्टर अच्छा अच्छा रहा, चलो अब हायरिंग, हमें इंजीनियर्स चाहिए, नया प्रोडक्ट पे काम करने वाले हैं, नई नई क्लाइंट आने वाला है, इसके लिए बेंच से अच्छा अब इंजीनियर्स को लेके आओ। लिंक्डइन प्रोफाइल पे एक्टिव रहो जितना हो सके, आप मेरे से कनेक्ट रहो लिंक्डइन पे और जितना हो सके वहाँ पे कंटेंट डालो, जो भी आप आ, जैसे आप पढ़ रहे हो अभी फॉर एग्जांपल थर्टी डेज चैलेंज करो, ट्वेंटी डेज चैलेंज करो, वहाँ कंटेंट डालो, अपनी प्रोफाइल को और बढ़िया करो, विजिबल करो लोगों के सामने, जिसकी नज़र पड़ जाएगी आपको रीच आउट करेगा। नेगेटिविटी जल्दी फैलती है और पॉजिटिविटी बहुत कम फैलती है। हाय एवरीवन, आज मैं आपसे बात करना चाहता हूँ थोड़ी सी और कुछ चीज़ों पे बात ज़रूर करूँगा। अभी हायरिंग को लेके recession, राइट, इन सब चीज़ों के लिए आप काफ़ी परेशान हैं, मुझे पता है काफ़ी लोग ले ऑफ हो रहे हैं एंड हायरिंग फ्रीज है, कुछ रोल्स के लिए हायरिंग चल रही है, ऐसा नहीं कि पूरे तरीके से फ्रीज है, but yes hiring is freeze. At least अभी जो है फाइनेंशियल ईयर अभी इकतीस मार्च को क्लोज होगा, तब तक तो आप मान के चलो। आ, बहुत सारे कॉलेज स्टूडेंट्स हैं, फाइनल ईयर में हैं, क्या भैया हमें जॉब मिलेगी और क्या हमारे लिए ऑप्शंस आगे हैं, मैंने अच्छे से पढ़ भी लिया है, मुझे जावास्क्रिप्ट भी आता है, मेरी तैयारी अच्छी है, बट सामने से कॉल नहीं आ रहे हैं, चाहे नौकरी डॉट कॉम हो, लिंक्डइन हो, बहुत कम है अपॉर्चुनिटीज़। देखिए, मैं एक इंजीनियर होने के नाते इस चीज़ को समझ सकता हूँ और कितना टफ होगा बिना जॉब के रहना और कब चीज़ें ओपन होंगी। इवन मुझे अभी टॉप मेट पे बहुत सारे बच्चों ने कनेक्ट किया, मेरे से बात करी और मैंने उनको यही कहा कि यार आप हिम्मत रखो, क्योंकि मुझे लगा कि मुझे इसके बारे में बात करनी चाहिए और आप हिम्मत रखो और राइट टाइम आएगा, आपके पास जॉब होगी। और ठीक है, एआई टूल की हम बात कर रहे हैं, है ना, कहीं ये रीज़न तो नहीं है। मैं एक बात आपको बोलना चाहता हूँ, यस एआई है, चीज़ों को अब चीज़ें ऑटोमेट तो होंगी। कोई बिजनेस चल रहा है, अगर वहाँ पे अभी मैन पावर मैन पावर बीस थी, अब वो दस हो रही है, बारह हो रही है, कम इंजीनियर्स भी काम कर रहे हैं। अभी मैं आपको कुछ आंकड़े शेयर करता हूँ। दो हज़ार बाईस में ढाई लाख के आसपास ले ऑफ हुए थे, 2023 में एक लाख पैंसठ हज़ार के आसपास ले ऑफ हुए और 2024 अभी स्टार्ट हुआ है, 5000 एम्प्लॉयज़ अभी ले ऑफ हुए हैं। बट वो अलग अलग यूनिट्स में, जैसे अमेजन की बात करूँ, उनके अलेक्सा डिवाइस है, जो हार्डवेयर टीम है, वहाँ से बंदों को ले ऑफ किया गया। ऐसे ही अभी गूगल की सेल्स एड टीम है, वहाँ से बंदों को ले ऑफ किया गया, राइट। बट ऐसा नहीं कि अब गूगल ले ऑफ करे तो हम पूरा उसको वैसे देखेंगे कि सार सबको ही निकाला जा रहा है, राइट। या जो अदर कंपनीज है, अभी सर्विस बेस्ड कंपनी इतना पिक्चर में नहीं आई है एंड ना आए, अभी जो नया सेशन स्टार्ट हो एक अप्रैल से, मुझे पूरी उम्मीद है कि हायरिंग स्टार्ट होगी। मेरा ऐसा मानना है डेफिनेटली हायरिंग स्टार्ट होगी। आप खुद सोचिए कब तक ऐसा चलता रहेगा। बट इसका कंप्ली-, पूरे तरीके से ये रीज़न नहीं है कि एआई ही रीज़न है इसका, जनरेटिव एआई ही रीज़न है कि भाई इनकी वजह से, अ, कंपनीज ने हायरिंग बंद कर दी है, ऐसा कुछ नहीं है। देखिए recession और ले ऑफ कोई नया चीज़ नहीं है, ठीक है, ये आता रहता है, पिछले कुछ सालों में भी रहा है और आने वाले टाइम में भी रहेगा। तो शायद आपको वो अभी एक्सपीरियंस नहीं है, जैसे जो फ्रेशर्स हैं तो वो थोड़ा डर जाते हैं, मैं समझता हूँ उस चीज़ को। बट अब और थोड़ा नेगेटिविटी ज़्यादा फैलती है, पॉजिटिविटी कम फैलती है, नेगेटिविटी लोग ज़्यादा स्प्रेड करते हैं। तो मुझे लगा मुझे इस पे बात करनी चाहिए और आपको थोड़ा मोटिवेट करना चाहिए। मुझे पता है ये मेरे चार वर्ड शायद आप दो घंटे आपको रहे, फिर आपके तीसरे घंटे वही थॉट्स आने लग जाए, नेगेटिव थॉट्स आने लग जाए। मैं उस चीज़ को समझता हूँ, ये ह्यूमन बिहेवियर है, होता है ऐसा। बट आप अपने आप पे भरोसा रखिए। एंड कुछ लोग तो ऐसे कहते हैं भैया मैं छोड़ देता हूँ, मैं कुछ और स्टार्ट कर लेता हूँ, कोई और कोर्स कर लेता हूँ। नहीं, ऐसा मत कीजिए, आ, थोड़ा टाइम दीजिए, कुछ चीज़ें अपना समय लेंगी और जब चीज़ होनी होगी, जब आपके लिए जॉब लिखी होगी, वो आपको ज़रूर मिलेगी। बस थोड़ा भरोसा रखिए और गैप मत लाइए, जो आप सीख रहे हैं उसको मेंटेन रखिए और ट्राई करते रहिए। एफर्ट मारना बहुत ज़रूरी है, चाहे फिर आप वो लिंक्डइन पे ट्राई कर रहे हैं, अपनी प्रोफाइल को बेटर कीजिए, अपने आप पे काम कीजिए, अपने सॉफ्ट स्किल पे काम कीजिए। और जो जो कंपनीज क्वेश्चंस पूछती है, एटलीस्ट जब वो हायरिंग स्टार्ट करेंगे आपके पास आप रेडी हो। ऐसा ना हो कि एकदम से हायरिंग स्टार्ट हो, उस भीड़ में फिर आप नहीं दिख रहे हैं, क्योंकि आपने ये सोच लिया था आज कि अब क्या ही होगा, कब होगा, मैं चलो अब थोड़ा ब्रेक ले लेता हूँ। नहीं, हिम्मत नहीं हारनी है, एफर्ट लगाए रखना है। एंड बिलीव मी, जो इंसान अपने आप पे बिलीव करता है, हार्ड वर्क तो ठीक है हर कोई कर रहा है, जो अपने आप पे भरोसा कर रहा है वो सब कुछ अचीव कर सकता है। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैंने लाइफ में ऐसे ही चीज़ें अचीव करी हैं, अपने आप पे भरोसा रखा है। मैं, मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ, बट मैं ट्राई करता हूँ कि अपने आप को बेटर करूँ, सीखता रहूँ, जब मेरे नसीब में होगा मुझे मिल जाएगा। तो जितने भी ये वर्ड्स हैं, recession, ले ऑफ, मैं समझता हूँ, बट जब भी आप ये न्यूज़ कहीं भी पढ़ें, किसी यूट्यूब चैनल पे पढ़ें, कोई इसके बारे में बात करता है, तो पहले इंश्योर कर लें कि जब ये कंपनी ने करा है ले ऑफ तो वो किस बिजनेस यूनिट में किया है। क्योंकि जब एक कंपनी चल रही होती है वहाँ पे बहुत सारे बिजनेस यूनिट होती हैं, अलग-अलग प्रोडक्ट पे काम हो रहा होता है, वहाँ पे अलग-अलग रोल्स निकल के आते हैं, data science, software engineer, soft, software tester, front end, back end, तो अलग-अलग सेगमेंट्स हैं ये। अब किस सेगमेंट में फायरिंग हो रही है ये जानना बहुत ज़रूरी है। वो आपको इन्फॉर्मेशन गूगल में ऑथेंटिक साइट्स पे मिल जाएगी। अभी मैंने एक रिसेंटली वीडियो कवर किया हायरिंग स्टार्टेड पे। अब वो हायरिंग स्टार्टेड मेरा मतलब ये है, और मैंने बहुत अच्छे से हमने श्रुति से बात भी करी, उनका एक दस साल का एक्सपीरियंस हमने वहाँ पे यूज़ किया कि डेफिनेटली जो नया फाइनेंशियल ईयर शुरू होगा हायरिंग स्टार्ट होगी। इवन अभी जितनी भी आप न्यूज़ सुन रहे हैं प्रोडक्ट बेस की ज़्यादा आपको सुनने को मिलेगी। जो सर्विस बेस्ड कंपनी है नहीं, क्योंकि वहाँ बेंच पॉलिसी है, लोग बेंच पे अभी बैठे हुए हैं। मेरे लोगों से बात हुई छः महीने आठ महीने, अभी हमने परसों एक पॉडकास्ट शुरू शूट किया, वो पाँच महीने से बेंच पे थे और अभी बेंच पे हैं, और अभी जब प्रोजेक्ट आएगा, रिक्वायरमेंट आएगी, उस पर काम करेंगे।
राइट? तो आप अपने आप को बस थोड़ा हिम्मत दीजिए और मैं बस ये कह रहा हूँ कि इस टाइम की वजह से ऐसा ना हो कि आप इतना ओवरथिंक कर लें कि आप इम्पैक्ट हो, वो ना हो। बस मैं यही आपसे बात करना चाहता हूँ कि अभी जो नया फाइनेंशियल ईयर शुरू होगा, चीज़ें डेफिनेटली बेटर होंगी और हायरिंग स्टार्ट होगी। अब ये थोड़ी है कि हायरिंग स्टार्ट ही नहीं होगी, जैसा चल रहा है वैसा चलता रहेगा। कंपनी को भी ग्रो करना है, जब उनको आगे से पैसा मिलेगा तो वो इंजीनियर्स को देंगे, राइट? आपका ड्रीम स्टार्टअप है, आप अपनी मेहनत रखिए, सर्विस बेस्ड है, कोई भी कंपनी बुरी नहीं होती है। लाइफ में आगे चलते चलते सबको कुछ ना कुछ मिल ही जाता है। When I started I was working for service based company, बहुत कुछ सीखा। मेरी पहली कंपनी आज भी मेरे लिए बहुत अच्छी कंपनी है, राइट? किसी चीज़ को डिसरिस्पेक्ट नहीं करना है। हर किसी का पोटेंशियल कैलिबर अलग अलग है, हम मैच नहीं कर सकते। कोई आपसे बहुत अच्छा होगा, ठीक है, आप उतने बेटर नहीं हैं, आप पर कोशिश कर सकते हैं। तो उसमें एटलीस्ट हिम्मत मत, मत हारिए। उसमें अगर आप हिम्मत हार जाएंगे तो कोई भी आपका सहारा नहीं है। पेरेंट्स आपके साथ हैं बट कोई सहारा नहीं है। तो आपको इतना स्ट्रांग बनना है कि ठीक है, ये टाइम है, ये भी चला जाएगा, बट मैं एफर्ट मारता रहूँगा, मैं कोशिश करता रहूँगा। और उसके बाद भी अगर नहीं मिला तब भी कोई बात नहीं, कुछ ना कुछ और हो जाएगा लाइफ में। बट ऐसे अपने आप को अंडर एस्टिमेट करना, डिमोटिवेट करना, वो सही नहीं है। तो हिम्मत रखिए, बस देखते रहिए हर जगह क्या चल रहा है, कोई अपॉर्चुनिटी कहीं से आ जाए कुछ नहीं पता, राइट? और अपनी प्रोफाइल, लिंक्डइन प्रोफाइल पे एक्टिव रहो जितना हो सके। आप मेरे से कनेक्ट रहो लिंक्डइन पे और जितना हो सके वहाँ पे कंटेंट डालो, जो भी आप आ, जैसे आप पढ़ रहे हो अभी फॉर एग्जांपल थर्टी डेज चैलेंज करो, ट्वेंटी डेज चैलेंज करो, वहाँ कंटेंट डालो, अपनी प्रोफाइल को और बढ़िया करो, विजिबल करो लोगों के सामने, जिसकी नज़र पड़ जाएगी आपको रीच आउट करेगा। और मैं तो अभी लिंक्डइन पे डालता ही रहता हूँ, जैसे अभी एडिडास हायरिंग स्टार्ट करती है मे बी, मैं वहाँ डाल दूंगा, बट इंटरव्यू आपने क्रैक करना है, तो उतना स्किलफुल आपको होना है कि अब इंटरव्यू का टाइम आएगा तो आप फिर उतनी, अगर बहुत ज़्यादा हायरिंग स्टार्ट होगी, मान लो एकदम से शुरू हो जाती है, कंपनी विजिट करती है कॉलेजेस में या ऑफ कैंपस के लिए, तो आप रेडी हो। तो अब ये चीज़ मत करो, क्योंकि अगर आप कितना, देखिए मैं फिर वो बात बोल रहा हूँ, नेगेटिविटी जल्दी फैलती है और पॉजिटिविटी बहुत कम फैलती है, क्योंकि सबको मज़ा आता है, अच्छा नेगेटिविटी इधर स्प्रेड कर दो, उधर स्प्रेड कर दो। कईयों का वहाँ पे स्वार्थ होता है, कई लोग सेटल्ड हैं, कर दो शेयर कर दो शेयर कर दो, क्योंकि वो इंपैक्टेड नहीं है ना, इसलिए शेयर कर दो शेयर कर दो। पॉजिटिविटी लोग कम शेयर करते हैं। तो मैं यही कहना चाहूँगा, हिम्मत रखो यार, सब कुछ आसान है, हो जाएगा, राइट टाइम पे चीज़ें आके हो जाएंगी। मैं ये बात समझता हूँ, आप इस वीडियो को देख रहे हो भैया, आपके लिए कहना अभी भी आसान है, आप बोल रहे हो, बट आप मेरे से पूछो फाइनेंशियल रीजंस हैं, बहुत इंपैक्टेड हूँ मैं, बट आप एक बात बताओ, चलो फाइनेंशियल रीजंस हैं, अब आप भी कुछ नहीं कर पा रहे, आप भी बैठे ही हुए हो, परेशान हो, परेशान होने से अपनी हेल्थ थोड़ी इंपैक्ट करोगे, राइट? तो इस चीज़ को समझो, घर का इन्वायरमेंट हो, पेरेंट्स अगर आपको कुछ बोल रहे हैं, कोई बात नहीं, उनको बोलो मम्मी पापा आप थोड़ा टाइम दो, मैं देखो मैं अपनी तरफ से तो मेहनत कर रहा हूँ ना, नहीं कर रहा। अब जब अपॉर्चुनिटी आएगी डेफिनेटली मैं ट्राई करूंगा, चाहे स्टार्टअप हो या कोई भी कंपनी हो। और एक और चीज़, अगर आज आपका सपना है, ड्रीम कंपनी है कोई प्रोडक्ट बेस, मान लीजिए अगर आपका ड्रीम है, कोई बात नहीं, आप उसको रखिए माइंड में। लाइफ ये थोड़ी आज 4 साल बाद खत्म हो जाएगी, 3 साल बाद खत्म हो जाएगी। आप स्टार्ट करो सर्विस बेस से या स्टार्टअप से, एटलीस्ट एंटर करो, अपना एक्सपीरियंस लो, और आगे कहीं ना कहीं आप उस कंपनी में भी चले जाएंगे, आप तैयारी रखेंगे तो। ठीक है। तो बस मैं आपको यही कहना चाहता हूँ, थोड़ा सा बस ध्यान रखिए, चीज़ें हो जाएंगी बेटर और होंगी, ये मैं आपको बोल रहा हूँ। और मैं आऊँगा, मैं इसके बाद एक और वीडियो नहीं बनाऊंगा, मैं सीधा अब आऊँगा अप्रैल में जब नया फाइनेंशियल ईयर शुरू होगा। हाँ जी गाइस, सॉर्टेड है, सब चीज़ें बेटर हो रही हैं। बिकॉज ये चीज़ें, कोई भी recession layoff जब आता है थोड़ा लंबा चलता है, समटाइम 6 महीने, 8 महीने, 1 साल भी, बट रिकवर होता है। क्योंकि जो कंपनीज होती है वहाँ जो बिजनेस चलते हैं वो क्वार्टरली बेसिस पे असेस किए जाते हैं। ये क्वार्टर में कैसा रहा, नेक्स्ट क्वार्टर अच्छा अच्छा रहा, चलो अब हायरिंग, हमें इंजीनियर्स चाहिए, नया प्रोडक्ट पे काम करने वाले हैं, नई नई क्लाइंट आने वाला है, इसके लिए बेंच से अच्छा अब इंजीनियर्स को लेके आओ। तो कंपनी इस तरीके से देखती है, राइट। मैं बस आपको यही कहना चाहता हूँ, आप हिम्मत रखिए, अपने आप पे भरोसा रखिए और पॉजिटिविटी को स्प्रेड कीजिए, ना कि नेगेटिविटी को। लोग आएंगे, बहुत सारा ज्ञान भी देंगे आपको, बहुत सारी बातें करेंगे, बट आपको पता होना चाहिए आप क्या हैं, आपका पोटेंशियल क्या है, आप कितना बेटर कर सकते हैं। और don't compare yourself with someone, किसी के साथ अपने आप को कंपेयर करने की कोई जरूरत नहीं है। आप जो हैं बहुत बेहतर हैं, बस इस चीज़ का ध्यान रखिए। और आप ऑनेस्ट रहिए अपने आप से, अपनी मेहनत करते रहिए, चीज़ें बेटर हो जाएंगी। बस थोड़ा सा ऐसे समझ लीजिए एक ब्रेक ले लिया आपने अपने लिए, 3-4 महीने अपने आप पे काम करने के लिए, और जब वो टाइम आएगा अपॉर्चुनिटी आपके पास होगी। Wish you all the best. इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। एंड मेरा इस वीडियो को बनाने का मोटो ये था, मुझे आप लोगों से एक बार बात करनी थी इस तरीके से। और बाकी आप लोग क्या सोचते हैं कमेंट बताना, और अगर मैं आपके लिए कुछ कर पाऊँ तो मुझे बताना। Thank you so much for watching this, thank you so much.